सेक्स प्राकृतिक चीजों में सबसे खूबसूरत चीज है, जिसे पैसे से खरीदा जा सकता है। सेक्स वास्तव में इनसान के लिए सबसे करीबी स्पर्शों में से एक स्पर्श होता है। लेकिन इनसान इसी स्पर्श से डरता है। सेक्स जीवन का आधार ही नहीं है, बलकि ये जीवन का कारण भी है। सेक्स बिलकुल पैसे की तरह होता है, जितना मिले उतना ही कम। 90 साल की उम्र में सेक्स करने का मतलब एक रसी के साथ फुल पार करना। प्यार के बिना सेक्स खोखला होता है, और सेक्स के बिना प्यार मजाक होता है। लड़के सेक्स आधा अधूरा ही करते हैं, लेकिन लड़की किसी लड़के के साथ सेक्स करती है, तो वह पूरी तरह से सेक्स में डूप कर करती है। सेक्स बहुत ही मजेदार होता है इसका मज़ा बिना हसे ही लिया जाता है सेक्स और प्यार में बस इतना ही फर्क है कि सेक्स तनाव को कर्क्न करता है और प्यार तनाव का कारण बनता है सेक्स और मौत हमारे जीवन की वास्तविक्ता है इंसान के जीवन में 50% सेक्स होता है और 50% पैसा होता है एक लड़की किये गए सेक्स के बारे में नहीं भोलती है वह एक न एक दिन किसी मर्द से जरूर बात करेगी दुनिया में कुछ चीजे सेक्स से बहतर है लेकिन कुछ चीजे सेक्स से भी ज्यादा बुरी होती है सेक्स बिलकुल एक सौफ्टवेर की तरह होता है ये जब अच्छा होता है जब ये फ्री होता है हम खराब भोजन और बुरी आद्टों को रूमास और सेक्स के साथ जोडने के लिए करते हैं प्यार बिलकुल आइस क्रीम की तरह होता है लेकिन सेक्स उसके उपर रखी चेरी के समान होता है महिलाओं को सेक्स के लिए एक कारण की जुरत होती है लेकिन मर्दों को बस एक जगह की वर्टिकल बार जिक्र उसी की होती है जिसकी फिक्र होती है कल मैं उसके गली से गुजर रहा था क्या बताओं मेरे उपर क्या गुजर रहा थी इन सब में सबसे ज्यादा मश्रूफ लगी आप ज्यादा कुछ नहीं टीवी का कार्टून लगी आप दुनिया का दस्तूर है ये जिसे तूट कर चाहोगे वही तोड़ कर जाएगा दिन दूसरों के कामों में बीट जाती है और रात आपकी यादों में बीट जाती है बहुत दिनों से नजर में थी पता नहीं किसकी नजर लगी आज कल नजर नहीं आती भी कभी कुछ लोग ऐसा काम करते हैं कि उनके फेस पर देने का मन करता है बहुत हाड बहुत हाड जुर्म का पता नहीं बस सजा दिये जा रही है जिन्दगी वक्त बहुत कुछ छीन लेती है खैर मैं तो किसी का आशिक था झाल